अफगानिस्तान की सीमा से 2000 से अधिक सैनिक हुए पाकिस्तान के लिए रवाना। पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ को मारने की सुपारी निकली। दूसरा अफगानिस्तान बनने को तैयार पाकिस्तान, छह टुकड़ों में बंटने वाला है पाकिस्तान, जंग शुरू। पाकिस्तान में आमने सामने आए पाकिस्तानी सैनिक और आतंकी संगठन। टीटीपी ने पीछे हटने से किया इनकार। युद्ध विराम की बात नकार कर टीटीपी ने कर दिया फैसला। जिसको पाकिस्तान ने पाला अब वही करेगा पाकिस्तान पर कब्जा। जी हाँ दोस्तों, हिंदी में एक बहुत ही सुप्रसिद्ध कहावत है, जब बोया पेड़ बबूल का हो तो आम कहाँ से हो। और दोस्तों, वर्तमान में जिस तरह से पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान के सैनिक मिलकर जिस तरह से सबसे खतरनाक आतंकी संगठन से लड़ रहे हैं, उसको देख दोस्तों खुद पाकिस्तान की वर्तमान सरकार और पाकिस्तान की पूर्व सरकार पर गुस्सा आ रहा है कि आखिरकार इस पर तभी एक्शन क्यों नहीं लिया गया जब इसका गठन हुआ था। अब दोस्तों, यदि आप सोच रहे हो कि हम किस आतंकी संगठन की बात कर रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वह वर्तमान में पाकिस्तान की सरकार में गले की हड्डी बनकर फंसा हुआ है, जो ना तो पाकिस्तान पर कब्जा कर पा रहा है, ना ही पाकिस्तान को सुधरने का मौका दे रहा है। और दोस्तों, इस समय पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान की सेना अधर में लटकी हुई है कि आखिर करे तो क्या करे। जी हाँ दोस्तों, हम जिस संगठन की बात कर रहे हैं वो कोई और संगठन नहीं बल्कि तहरीक तालिबान आतंकी संगठन है। और दोस्तों, इस आतंकी संगठन ने तब से बवाल मचा कर रखा है जब से पाकिस्तान में नए आर्मी चीफ असीम मुनीर की एंट्री हुई है। दोस्तों, पाकिस्तान में एक तरफ जहां नए सेना प्रमुख ने कमांड संभाल ली है, तो वहीं आतंकवादी संगठन तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने अनिश्चितकालीन संघर्ष विराम समझौते को निरस्त करने का ऐलान किया है। टीटीपी ने अपने लड़ाकों को देश भर में हमला करने के आदेश दिए हैं। दोस्तों, टीटीपी ने सीज फायर तोड़ने का ऐलान ऐसे समय पर किया है जब संगठन से बातचीत करने वाले लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। दोस्तों, वे सेना प्रमुख बनने की रेस में शामिल थे। संगठन ने कहा कि कई इलाकों में मुजाहिदीन के खिलाफ सैन्य अभियान चलाया जा रहा है, यह हमें देश भर में हमले करने के लिए मजबूर कर रहा है। आतंकवादियों की धमकी ने कुछ घंटे पहले कमांड लेने वाले पाकिस्तान के नए army chief general Asim Munir के लिए चिंताजनक स्थिति पैदा कर दी है। और दोस्तों, पाकिस्तान ने इस आतंकी संगठन से यह साफ कह दिया है कि पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ का स्वागत हम गोलियों से करेंगे। दोस्तों, आतंकवादियों को पनाह देने वाले पाकिस्तान के लिए खुद आतंकवाद एक बड़ी समस्या है। इसकी कीमत पाकिस्तानी सैनिक और नागरिक अपनी जान देकर चुकाते हैं।
पाकिस्तान का सबसे खतरनाक आतंकवादी संगठन तहरीक तालिबान पाकिस्तान वर्तमान में पूरी तरह सक्रिय है। दोस्तों, साल 2002 में टीटीपी ने आकार लेना शुरू किया था। अफगानिस्तान में अमेरिकी कार्रवाइयों ने आतंकवादियों को खदेड़ दिया था। बड़ी संख्या में लड़ाके पाकिस्तान भाग आए और कबायली इलाकों में छिप गए। धीरे धीरे इन इलाकों में कई विद्रोही गुटों ने जन्म लिया। अब दोस्तों, पाकिस्तान सेना चाहकर भी इन कबीलाई इलाकों में इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर पा रही है। जब भी कोई एक्शन लिया जाता है, स्वात घाटी में सेना का विरोध होने लगता है। और दोस्तों, दिन पर दिन, साल दर साल हालात बिगड़ने लगे। आखिर दिसंबर 2007 में टीटीपी अस्तित्व में आया। तेरह गुटों ने एकजुट होकर एक अभियान यानी तहरीक की शुरुआत की। यह चरमपंथी संगठन तहरीक तालिबान पाकिस्तान कहलाया। इसे टीटीपी या पाकिस्तानी तालिबान भी कहा जाता है, जो अफगान तालिबान से बिल्कुल अलग है, लेकिन दोनों के इरादे एक जैसे हैं। दोस्तों, साल 2012 में टीटीपी ने नोबेल पुरस्कार विजेता मलाला यूसुफजई को निशाना बनाया था। गोली लगने से वह बुरी तरह घायल हो गई थी। पाकिस्तान में इलाज के बाद उन्हें लंदन रेफर किया गया था। हमले की जिम्मेदारी लेते हुए आतंकवादी संगठन ने कहा था कि मलाला पश्चिमी विचारधारा वाली लड़की है। साल 2014 में फिर एक बार टीटीपी की क्रूरता देख दुनिया सहम गई। इस बार आतंकवादियों ने पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल को निशाना बनाया। इस हमले में 131 बच्चों समेत करीब 150 लोग मारे गए थे। हाल ही में कई बार आतंकवादी पाकिस्तानी सेना और पुलिस पर हमले कर चुके हैं। दोस्तों, अब पहले से काफी ज्यादा हालात बदल गए हैं और टीटीपी अब और ज्यादा ताकतवर हो गया है। अब दोस्तों, ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान में तहरीक तालिबान आतंकी संगठन पिछले कई सालों में अब तक अपनी सबसे मजबूत स्थिति में है। और दोस्तों, आप माने या ना माने, लेकिन इसके कई कारण हैं, जिसमें खुद एक पाकिस्तान की सरकार है जिसने इसके खिलाफ काफी ढीला रवैया दिखाया था। इतना ही नहीं दोस्तों, पाकिस्तान ने जो भी चाल चली तहरीक तालिबान को रोकने के लिए, वह सब बेकार एक मूर्ख सरकार की पहचान थी। और दोस्तों, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इसका कारण भी है। तो दोस्तों, पहला कारण जो वर्तमान में तहरीक तालिबान आतंकी संगठन इतना मजबूत हो गया है, इसका कारण है अफगानिस्तान में अफगानी तालिबान सरकार का गठन, जिसमें खुद पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की सरकार और पाकिस्तान के सैनिकों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। जहां पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने तो बकायदा पाकिस्तान के हेलीकॉप्टर भेजे थे ताकि अफगानिस्तान के पंजशीर क्षेत्र में जो अहमद मसूद अफगानी तालिबानी लड़ाकों से अकेला टक्कर ले रहा था, उसको हराया जा सके और उसके इलाके पर कब्जा किया जा सके। लेकिन दोस्तों, उस समय की मूर्ख पाकिस्तान की सरकार को इतनी अकल नहीं थी कि यही चाल उन पर भारी पड़ेगी। दरअसल दोस्तों, उस समय पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार थी और इमरान खान ने अपनी मंद बुद्धि अकल का इस्तेमाल करते हुए यह सोचा कि पाकिस्तान की सरकार अफगानी तालिबान की मदद कर देती है अफगानिस्तान पर कब्जा करने में, तो बदले में पाकिस्तान अफगानिस्तान में तालिबान है उसकी मदद से पाकिस्तानी तालिबान यानी कि तहरीक तालिबान पर नियंत्रण पा लेगा। दोस्तों, उस समय पाकिस्तान की सरकार को लगा कि चूंकि तहरीक तालिबान आतंकी संगठन के लड़ाके पाकिस्तान के सैनिकों पर हमला करके अफगानिस्तान के बॉर्डर में जाकर छुप जाते हैं, इस कारण अफगानी तालिबान की मदद अगर पाकिस्तान करता है तो बदले में अफगानी तालिबान इन लड़ाकों को पाकिस्तान को सौंप देगा। लेकिन दोस्तों, हुआ इसका बिल्कुल उल्टा। जैसे ही अफगानिस्तान की सत्ता में तालिबान की एंट्री हुई तो तालिबान सत्ता के नशे में चूर हो गया और पाकिस्तान की किसी भी तरह की मदद से उसने इनकार कर दिया। और दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि जब अफगानी तालिबान और पाकिस्तानी तालिबान दोनों का लक्ष्य एक ही है, शरिया कानून के तहत शासन चलाना, तो कैसे अफगानी तालिबान पाकिस्तानी तालिबान को पाकिस्तान की सरकार के हवाले कर देगा, यह सोचने वाली बात है। और दोस्तों, इतना ही नहीं, पाकिस्तान की सरकार पहले से ही इस संगठन के सामने काफी कमजोर थी, जहां पिछले साल ही हालात यह हो गया था कि इमरान खान की सरकार तहरीक तालिबान आतंकी संगठन के साथ समझौता करने को तैयार थी, जहां पर अंत तक बातचीत चली जिसमें पाकिस्तानी सरकार तहरीक तालिबान आतंकी संगठन के कुछ आतंकियों को छोड़ने को तैयार थी और बदले में तहरीक तालिबान ने पाकिस्तान की सरकार से वादा किया था कि वह पाकिस्तान सैनिकों पर हमला करना बंद कर देगा। लेकिन दोस्तों, अंत में यह समझौता भी ना हो सका। इस कारण तहरीक तालिबान संगठन और पागल हो गया। और दोस्तों, अब हालत तो यहां तक हो गई है कि हाल ही में एक के बाद एक करके तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अब बड़े-बड़े नेताओं को अपना निशाना बनाने में लगा है। और दोस्तों, हाल ही में तहरीक तालिबान आतंकी संगठन ने अफगानिस्तान में पाकिस्तान के मिशन के प्रमुख विदेशी राजनयिक उबैद निज़ामानी की हत्या करने का प्रयास किया। हालांकि दोस्तों, इसकी सुरक्षा करते हुए पाकिस्तान का एक सैनिक मारा गया, लेकिन तहरीक तालिबान अब इसको निशाना बनाने में लगा हुआ है।